कितने ऑफिसर हैं जो काम कर रहे हैं? आपने देखा जो मस्जिद का मामला है, पिछले 12 सालों से एक छोटा सा मैटर जो है 12 सालों से चल रहा है, लेकिन उस पर डिसीजन नहीं हुआ। उस ऑफिसर को, जितने भी ऑफिसर उस फाइल पर बैठे हुए थे जिन्होंने उस पर फैसला नहीं लिया, कितने लोगों को आज तक नोटिस जारी हुए हैं? और भी ये एक मामला आपके सामने है, कई मामले हैं जिसमें वर्षों से लटके हुए हैं, लेकिन ऑफिसर उन पर कुंडली मारकर बैठे हैं, कोई निर्णय नहीं ले रहे। यही हाल कोर्ट्स का है। कोर्ट्स में भी कई मामले वर्षों से पेंडिंग चल रहे हैं, लेकिन उन पर डिसीजन नहीं हो रहा। किसको शो कॉज नोटिस आया? इसका मतलब साफ है कि जो नोटिस उनको जारी हुआ है वो उसके पीछे कुछ वेस्टेड इंटरेस्ट हैं, उसके पीछे दाल में कुछ काला है। सबसे बड़ी बात तो मुझे ये लगती है कि वो उनकी पॉपुलैरिटी से जलकर, उनकी पॉपुलैरिटी से चिढ़कर इस तरह का नोटिस दिया गया है ताकि वो इन सोशल एक्टिविटीज से दूर रहें। पहली बात तो ये कि social media पर जो भी एक्टिव लोग रहते हैं वो दिन में एक पोस्ट डालते हैं, हजारों पोस्टें कोई नहीं डालता। एक पोस्ट डालते हैं जो 10 से 15 मिनट तक की हो सकती है। 10 से 15 मिनट की पोस्ट बनाने के लिए सिर्फ 20 मिनट लगते हैं। मैं भी बनाता हूं, मुझे भी पता है। तो ये काम अगर वो ऑफिसर अपने लंच टाइम में कर लेती हूं या फिर ऑफिस आवर्स जो हैं उसके बाद करती हूं तो किसी को क्या दिक्कत है, क्योंकि 10-15 मिनट का टाइम है। लेकिन उनके उस 10-15 मिनट की वजह से जो बच्चे प्रिपेयर कर रहे होते हैं अपने आप को इस बड़े कंपटीशन के लिए, उनको कितना फायदा होता है, क्या किसी ने यह बात सोची? उन्हीं को नहीं बात कर रहा, और भी जितने बच्चे और किसी सर्विसेज की तैयारी कर रहे हैं या जो बच्चे जनरल नॉलेज को इंक्रीज करना चाहते हैं, उन बच्चों को उसका कितना फायदा होता होगा। क्या ये बात उस एसडीएम ने सोची जिन्होंने उनको शो कॉज नोटिस दिया? ठीक ऐसा ही मनोज कुमार के साथ हुआ था, जो आपको पता होगा पुलिस में काम करते हैं, वो भी मोटिवेट करते थे। पाकिस्तान के खिलाफ उन्होंने बोलकर बड़ी पॉपुलैरिटी गेन की थी, बड़े वायरल हुए थे, उनको भी खुड्डे लैंड लगाया गया इसी वजह से। और जहां तक मेरी बात है, मेरी सोच है, मेरा निर्णय है, मेरी राय है, ये मेरी पर्सनल राय है, किसी की आपकी राय अलग भी हो सकती है। ये जो कुछ भी हुआ है ये एक वेस्टेड इंटरेस्ट की वजह से हुआ है, जेलसी की वजह से हुआ है। अदरवाइज उस एसडीएम साहब को खुद अपने अंदर झांक कर देखना चाहिए और पता करना चाहिए कि उन्होंने कितने काम समय रहते किए हैं और हजारों की तरह संख्या में ऑफिसर हैं, क्या वो सारे लोग अपने काम समय पर करते हैं? नमस्कार साथियों, आज बात करते हैं एक एचएएस ऑफिसर की जो काफी चर्चा में रहती हैं और आजकल एक नेगेटिव वजह से वो चर्चा में है। वो चर्चा है कि उन्हें जहां पर वो तहसीलदार लगी हैं वहां के एसडीएम ने एक शो कॉज नोटिस जारी किया है और कहा है कि आप इसका रिप्लाई करें कि आप अपने काम के प्रति जवाबदेह नहीं हैं या आप अपने काम जो हैं वो सही समय पर निपटाती नहीं हैं। इस मामले में जो लोग उनसे चिढ़ते हैं वो उनके खिलाफ हैं, उन्हें ट्रोल कर रहे हैं कि ये अपने आप को ज्यादा समझती हैं और काम नहीं करती हैं, इनकी पोल खुल गई है वगैरह वगैरह। और जो लोग उनकी फेवर में हैं वो कहते हैं कि उन्हें जानबूझकर टारगेट किया जा रहा है। मैं यहां अपनी निष्पक्ष राय रखूंगा और आप अगर उससे सहमत हैं या नहीं सहमत हैं, अपने अपने जो कमेंट्स हैं वो अपनी अपनी राय जो है कमेंट्स में जारी जा, जाहिर करिए। सबसे पहली बात तो ये कि आपको उनके काम से प्रॉब्लम है, यानी काम जो वो नहीं कर रही हैं उससे प्रॉब्लम है, या फिर उनकी पॉपुलैरिटी से प्रॉब्लम है। दोनों चीजों को सामने रख रहा हूं। एक, क्या उनके काम से जो उनके ऑफिसर हैं जिन्होंने उनको नोटिस जारी किया है, उनके काम से उनको प्रॉब्लम है, या फिर उनके वीडियोस वगैरह जो social media पर वो छाई रहती हैं उसकी वजह से प्रॉब्लम है। देखिए, नो डाउट वो बहुत पॉपुलर है, आप सब जानते हैं। पॉपुलर क्यों भी ना हो, क्योंकि उनकी मैंने भी कई वीडियोस देखी हैं, आप सबने भी देखी होंगी। मोटिवेशनल उनकी वीडियोस होती हैं, दूसरी उनकी इंफॉर्मेटिव होती हैं। वो ज्यादातर उनकी वीडियोस जो होती हैं वो जो HAS के एस्पायरेंट हैं, जो HAS की तैयारी कर रहे हैं, हिमाचल की सबसे बड़ी एडमिनिस्ट्रेटिव जो सर्विसेज के कंपटीशन के एग्जाम हैं उसकी तैयारी करवाती हैं। उसके बारे में वो लोग जो नए यंगस्टर हैं उनको बताती हैं कि आपने टॉपिक को किस तरह से प्रिपेयर करना है।
आपने देखी होंगी उनकी वीडियोस, उसकी वजह से वो बहुत पॉपुलर रहती हैं। अदरवाइज भी उनकी वीडियोस जो हैं वो और भी दूसरे किसी टॉपिक पर हों, वो उनकी पॉपुलर रहती हैं। पहली बात तो ये कि आप उनकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जो है उस पर डाउट नहीं कर सकते, क्योंकि उन्होंने खुद हिमाचल प्रदेश की सबसे बड़ी एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज के जो कंपटीशन है उसको क्रैक किया है। उसके बाद उन्होंने इंटरव्यू क्रैक किया है, तो जाहिर सी बात है कम से कम ग्रेजुएट तो वो हैं ही, इससे ज्यादा उनकी क्वालिफिकेशन हो सकती है लेकिन कम से कम ग्रेजुएट तो वो हैं। दूसरी बात, उन्होंने इस एग्जाम को क्रैक किया है, इंटरव्यू को, को क्रैक किया है, और लाखों लोग हिमाचल में ऐसे होंगे जो उस एग्जाम को क्रैक नहीं कर पाए। इंटरव्यू की बात बात की है, कई लोग एग्जाम ही नहीं क्रैक कर पाए और बहुत सारे होंगे जो इंटरव्यू में रह गए। तो जाहिर सी बात है कि उनकी काबिलियत जो है उस पर कोई डाउट नहीं किया जा सकता। अब बात आती है कि वो काम करती हैं या नहीं करती हैं। जो मोटिवेशनल होता है, जो मोटिवेशनल स्पीचेस देता है, आपने कई जो बड़े बड़े लोग देखे हैं मोटिवेशनल जो स्पीचेस देते हैं, वो लोग आपको तब तक मोटिवेट नहीं कर सकते जब तक वो खुद मोटिवेट ना हो। तो जाहिर सी बात है वो खुद मोटिवेटेड हैं और तभी वो दूसरों को मोटिवेट कर पाती हैं। फिर जिस टॉपिक को वो लेकर आती हैं उसके ऊपर रिसर्च करती होंगी, उसके ऊपर स्टडी करती होंगी, तभी जाकर वो आपको उसके लिए प्रिपेयर कर पाती हैं। लोग उनको सुनते हैं तो उनकी बकवासबाजी होती तो लोग एक दिन सुनते, दो दिन सुनते, लेकिन उनकी बातों में फैक्ट्स होते हैं तभी लोग उनको सुनते हैं और बड़ी संख्या में सुनते हैं। तो इसका मतलब यह है कि उनके पास स्किल भी है, उनके पास एजुकेशन भी है और उनके पास इंफॉर्मेशन भी है। खुद उन्होंने भी तैयारी की है, बच्चों को भी तैयारी करवा रही हैं। तो इसमें कोई दो राय नहीं कि वो स्किलफुल है, एजुकेटेड हैं और हर तरह से, हर तरह की क्वालिफिकेशन वो रखती हैं।